अभिनेतरी शुश्मिता सेन शांदार अंदाज में वर्काउट करती नजराई वहीं अभिनेता संजेदत की फिल्म टोरबास का ट्रेलर रिलीज हो चुका है मौल्दीव में वेकेशन मना कर अभिनेता टाइगर श्रॉफ और देशा पटानी भी मुंबई लौट चुके हैं अभिनेतरी अनुशका शर्मा ने भी अपनी खुबसूरत तस्वीर अपनी प्रशनश को संजा की है बॉलिवुड अभिनेता संजेदत की आगामे फिल्म टोरबास का ट्रेलर आफ्रिकार आज रिलीज हो चुका है ट्रेलर को संजेदत ने अपने इंस्टाग्राम पर शेयर करते हुए लिखा बतादे की संजेदत की यहो फिल्म सिनमा घरों में नहीं बलकिन OTT नेट्फलिक्स पर अगले महीने 11 तारिख को रिलीज होगी उनकी यहो दूसरी फिल्म है जो OTT पर रिलीज हो रही है इससे पहले सडक टू यहां रिलीज हुई थी फिल्म फी दमदार है फिल्म की अधिकतर शूटिंग अफगानिस्तान में हुई है संजेदत फिल्म में एक क्रिकेट कोच की भूमे का नभा रहे हैं जो अफगानिस्तान के रिफ्योजी कैम्प में जाकर बच्चों को क्रिकेट सिखाते हैं नर्गिस फकरी भी फिर्म का एहम हिस्सा है अभिनेत्री दिशा पटानी और टाइगर श्रॉफ हाल ही में मौलदीव से विकेशन मना कर मुंबई वापस लोटे हैं और अब दोनों ही कलाकार अपने काम की तरफ ठान दे रहे हैं शनिवार को दोनों को एक डबिन स्टूडियो से बाहर आते हुए देखा गया दिशा यहां ब्लैक आउट्फिट में नज़राईएं वही टाइगर ग्रीन लोवर और वाइट हुडी पहने यहां स्पॉर्ट हुए दोनों के मौलदी विकेशन की तस्वीरें इस वक्त शोशल मीडिया पर चाई हुई हैं काम की बात करें तो दिशा जहां फिल्म राधे में सलमान खान के साथ नज़राईगी वही टाइगर भी हीरो पंती टू और बागी फोर में नज़राईगे अभिनीत्री अनुषका शर्मा शोशल मीडिया पर काफी आक्टिव रहती हैं उन्होंने अपने इंस्ट्रग्राम पर अपनी एक खूपसूरत तस्वीर प्रशिंश को संग शेयर की है बतादे की अनुषका जल्द ही मा बनने वाली हैं इस तस्वीर में अनुषका पिंग सूट पहने काफी खूपसूरत लग रही हैं इसे शेयर करते हुए उन्होंने लिखा खास बात यहाँ है कि फोटो को अनुषका के पापा ने क्लिक किया है इस बात की जानकारी अनुषका ने अपने कैप्शिन के जरिये दी इतना ही नहीं उन्होंने बताया कि उनके पापा चाहते थे कि वो उन्हें इस फोटो से क्रॉप कर दे लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया अनुषका की इस तस्वीर को उनके फैंस काफी पसंद कर रहे हैं बॉलिवुड अभी नेतरी जैकलीन फर्नांडिस ने शुक्रवार को प्रशनशकों के साथ अपनी आगामी हॉरर कॉमेडी फिल्म दूद पुलिस से अपना ग्लैमरिस लोक शेयर किया वहो फिलहाल पहाडों में फिल्म की शूटिंग कर रही है डलहाजी में शूटिंग शेडियूर को समाप्त करने के बाद जैकलीन अपने बाकी कलाकारों के साथ धर्मशाला में समय बिता रही है शेयर की गई तस्वीर में जैकलीन सफेश शर्ट और काली टोपी के साथ काले रंग की जैकेट पहने अपना मेकप करवाती हुई नज़रा रही है उन्होंने शेयर तस्वीर को कैप्शन देते हुए लिखा सैफ अली खान और अरजुन कपूर भी इस फिल्म का एहम हिस्सा है हाल ही मैं अपना 45 जनम दिन सेलिब्रेट करने वाली अपनी तरी शुश्मिता सेन का एक शांदार वर्काउट वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल है इस वीडियो को शुश्मिता ने अपने इंस्टाग्राउंग पर शेयर करते हुए लिखा कि उन्हें गर्व है कि वह अपने जीवन के 45 साल पूरे कर चुकी है इस वीडियो में शुश्मिता का बैलेंस देखने लायक है शुश्मिता आए दिन अपने वर्काउट वीडियो शेयर करती रहती है जिरहें उनके फैंस काफी पसंद करते हैं शुश्मिता सेन ने दो बैचियो को गोद लिया था और अब वह रोमन शॉल को टेज कर रही है